ये सर्दियों का मौसम कैसे आप अपने शारीरिक बल को बढ़ा सकते थे, किस तरह पुराने टाइम पे लोग वैदों की मदद से राजा महराजा इस घरेलू नुस्खों को अपना कर अपने आपको सशक्त रखते थे, इम्मुनिटी स्ट्रॉंग रखते थे और बिमार नहीं पढ़ते थे, तो मेरे साथ डॉक्टर नित्याश्वरी भी हैं और कुछ पेशेंट्स भी हैं, और छोटी इलाइची के बीज में क्या पोशक तत्रव है, इसका छिलका हटा देना है, क्योंकि छिलके के साथ खाने से ये अलग तरीके से काम करती है, लेकिन छिलका हटागे खाएंगे तो ये आईरन, विटामिन C, नियासिन, राइबोफलेविन, पोटेशियम, मैगनीशियम, केल्शियम और बाकी भी कई तरह के विटामिन दने का काम करती है, ये पीस लेना है, मैं गद्विदाओन का न बाकि आहना है, इसके अलावा आपको चाहिए और आपको एलएसका मूफली के दाने मूफली के दाने, जिनको हमने 6 गंटे भिगो के रखा हुआ है तो ये मुफली, मिश्री और इलाइची को मिलाकर हम एक ऐसा योग बनाएंगे जो अगर पूरी सर्दियां, कोई भी जो आप में बैठा हुआ है अगर सर्दी-सर्दी के 14 जनुरी से पहले-पहले इसको इस्तमाल करना हुता है क्योंकि उसके बाद सूरज का धक्षिरायन से उत्रायन काल शूरु हो जाता है चेंज बहता है सूरज का समय उसके बार ये नुस्का वैसे काम नहीं करता जिस तरह अभी सर्दियों में काम करेगा इसलिए हमारे पूरज बच्पन से इस टाइम पे हमें सफेद तिल काले तिल खाने के लिए बोलते थे और लोडी के टाइम पी हम गच्चा करेवडी और इन सिब चीजों को खाते थे क्य इसलिए ने तियां देनी इसलिए लेता था और मेरे को पता लग चला रहे हम चारिजे मां टीवी देखा इंडा एंडी में आ रहे थे फिर रजान से रिजिटर्शन कराई इनूं बला लिया और हफते बार मेरे शुकर देखी शुकर नॉर्मल पूजिशन पेलको नॉक्ष सब्सक्राइब कोई प्रोडल नी सानी तुझे एक वाठके बखाओ तानू पहला वी चलन फिर दिक्कत होंदी सीगी जिए मैं तो मेरे में परलेज हो गया लेकिन अथे आंत बात तोड़ा पहले ना फरक पहले गया बहुत फरक पहले गया मेरे को मसाज भी करना और पाफ पहले अजिए उसी एक साड़ा कंसेप्ट किता सी अर्थिंग अला राती कोपर दी प्लेट लगा के सुथा सी उन्हें नहीं की फैदा होया व्याट प्रव गंड़ा बन गिया सब्सक्राइब को घ्ला नेसी तर मैं मनीजी जी टीवी तिखे मेरे को मॉबाइल सब्सक्राइ कर देंना के अभी अर्तीश में कारवे 15 पूट से काया ही काट सोगाते मैं बारा बारा कंटे लगा मिसी कहे दी बारा कंटे आपको कर देगा अनल बिर पाद अनल एक सब्सक्राइब कर दो देख रहे हैं की काया चाहंग ए उन्हाट अनू नो जट जबार देखके द्श नह सब्सक्राइब कोई नहीं है इसे नहीं जोड़ के रखेंगे हैं आपको क्या तकलीफ है कहां से आप आयो और क्या दिक्कत थी आपको क्या किड़नी में क्या प्राबलम एं कितने प्रेंट कर देशंट लोगों को आपको देख रहे हैं आप कितने दिन सेड़ में और हैं और आरे और आअप सब्सक्राइब कर लगे है हाँ और पहलो ही जो स्वैलिंग ती वो नियुक्त व्याइब पहले से सूजन भी हड़ गई और भूख भी ठीक हो गई Thank You और भी लोगों से मिलते हैं उससे पहले आपको बता दूं इस तरीक्चे का करना क्या था जो भी हमने इलाइची के बीज लिए अब जो इलाइची के बीज हमने पीस लिए हैं अब इनको हमने दूद लेना है लेकिन अब दूद जो लेना है वो दूद बड़ा प्राब्लम फूल है क्योंकि दूद आप जो पी रहे वो बजार में वो दूद सही दूद नहीं है तो अगर तो देसी गाएं का दूद मिल जाए quarantine तो देसी गाएं का दूद ले सकते हैं आप नहीं तो मुफली का दूद बनाएंगे हम ये मुफली के दानों को मिक्सी में डाल कर हम इसको पीसेंगे थोड़ा पानी डाल कर और फिर उसको कपड़े से च्छान कर हम लोगों ने यहाँ पे पहले से ही निकाल के रख लिया क्या कि आपके दर्शकों का टाइम बच जाए ये मुफली का दूद है मुफली को हमने 6 गंटे भीगो के रखा 6 गंटे भीगोने के बाद इसको मिक्सी में बीट करा थोड़ा पानी डाल के सुती कपड़े से उसको निचोड़ कर ये दूद निकल गया अब ये मुफली का दूद है सेम मुफली के दूद की तरह आप नारियल का दूद भी निकाल सकते हो बना नारियल की गरीली उसको मिक्सी में बीट करा पानी डाल के कपड़े से निचोड़ा नारियल का दूद निकल गया तो ये नारिवल का दूद नहीं तो सबसे best है मुफली का दूद इस मौसम के लिए लेकिन मुफली कौन सी लेनी है कच्ची मुफली अब इस मुफली के दूद को एक गिलास दूद को हमने गरम करना है और उसमें लगबग इतना लगबग तीन चम्मच इलाईची का powder तीन चम कि दूद दाना रह जाएगे आदा रहने के बाद आपने उसको इस तरह वजर आशन राशन में बैठके पिने हैं इस रहा बैठ के पीने जब इस तरह बैठके पीते हैं तो हमारी मसल्स का blood circulation, सारा पैरों का blood circulation हमारे पेट पे और जननांगों पर बढ़ जाता है तो आज की date में आप देखा होगा हर शहर में लिखा होता है कम जोर रोगी मिलें फलाने मिलें, नाम बर्द मिलें लिखा होगा ना, जबकि पुराने टाइम पर दिक्क्ते ही नी लोगों की रानिया भी पता नहीं कितनी कितनी होती थी आज कल क्या व्यक्ति अपनी एक बीवी को खुश नहीं कर पाता तो दिक्कत आती है तो यह सर्दियों में जो दो मीने का नुस्खा है यह आपको किड़नी फेल से में बचाएगा लीवर खराब होने से भी बचाएगा ओनुत में तो इसमिर से पहले नोबमबर का महिना और दिसंबर का महट होता है इस ही रितू में रसायन और वाजिकर्ण सेवन का जो है वो में उप्यूक्त वर्नन दिया है तो इसी कारण जो है अगनी के बल की वृद्धी के कारण जो है हम इनका सेवन करेंगे तो बहतर हमें रिजल्स प्राप्त होंगे एक मैं बोल दूँ जैसे हम बोलते हैं गाएं का दूद पियो गाएं पर कावत क्या है गाएं हमारी और भैस और क्या कावत है अकल बड़ी के गई भैस काला अक्षर जिसकी लाठी भैस के आगे तो कभी भी भैस का दूद ना पिये यह भैस को काटा मार दो इसका दूद मत पिया अगरो गल्ती से भी और इसके अलावा जो गाएं का दूद भी पीना है तो कभी भी आपने अगर पीन पीए नहीं तो मुफली का दूद पीलो नहीं तो नारियल का दूद पीलो ऐसे ही बदाम का दूद ही बन जाता है बदाम भिगो के रखो 6 घंटे उसको मिक्सी में बीट करो कपड़े से नहीं चोड़ो और उसका दूद बनाओ और यह जो तरीका है आपका इलाइची और आप काले तिल यह दोनों तिल यहां पड़े हैं यह दोनों आप नियम अपना लो अगर किसी का किड़नी फेल होने वाली भी होगी ना वह बच जाएगी किसी का बीपी हाई होने वाला भी होगा तो बच जाएगा मनलब आपको कोई बीपी की वज़े से हाठ की दिक्कत नहीं आ तो मुझे वमिट बहुत लगी हुई थी मेरा क्रेट 9 लेवल 6.98 था और वीकनेस बोड़ी में बहुत जादा थी मेरा हीमोगलोबिन भी 7.2 रह गया था लास्ट यहां पर जो मुझे 7 डेस की जो ट्रीटमेंट मिली थी जो इन्होंने मुझे सिखाया था उससे मेरे को आज मै मैं आप बता रहा हूं तो मेरे बॉड़ी में अनर्जी बहुत है और मुझे ऐसा नहीं लग रहा कि मैं किड्नी पेशेंट हूं मैं बहुत नॉर्मली बहेव करता हूं और एवन मैं संडे संडे क्रिकट भी खेलता हूं मैं और बहुत पहले से थोड़ा आपको सही लेवल ह तो हो सकते हैं अमेर्जनसी वो करेंगे डालेसिस करना पड़ेगा बहुत हील गया था मलकि मैं मलकि अगर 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 मलकी जो भी है सर लाइफ है मलकी लाइफ में कुछ भी है पर आप यहां आईये हम्स में बहुत बैटर है मेरी एक बीपी की मैडिसन में पांच-छे साल से ले रहा था वो भी अभी नहीं ले रहा हूं तो थैंक्यू वेरी मच एक और दर्शक है एक और पेशेंट है मैं उन से भी मिलवा देता हूं आपको आप कहां से आप आये हो और क्या तकलीफ थी आपको क्या फाइदा हुआ है मैं असाब से आया हूँ मैं आम खितिश्वर का है अच्छा है नो नो टाइक से मैं यहां में भरती हूं तो सब सब बढ़िया बात है आप लोगों सब को दृले बात देना चाहता हूं जो बीपी आपको यहां के बारे पता के लिए समय लए लिवर फेल यानि की बोल देता है लिवर ट्रांस्पलांट करा आँ महीं लिवर आप सब के सामने लिवर धीर धीरे धीरे काम करना शुरू कर देगा तो जाए किड़नी हो यह वापस रीग़ों करते हैं बस उसके लिए हमें जो दो बार खाता है वो भोगी और तीन बार खाता है वो और आज पूरा भारत कम से कम आप सब भी 6-6 बार खाते हो तो आप सब बनोगे महार होगी तो सुधर जाओ अभी भी आईरवेद को अपना लो जो दो बार खाने की बात करता है अगर आप बात करते हो पुराने टाइम की तो लोग बोलते थे दो वक्ते खाने के लिए काम कर रहा हूं, दो वक्ते के लिए काम कर रहा हूं, लेकिन आज कल क्या हो रहा है, breakfast, lunch, dinner, बीच में mid meal, फिर lunch और डिनर के बीच में mid meal, और रात को ठाने के बाद फिर शाम को कुछ न 128 centers हैं, जहां पे qualified doctors बैठते हैं, अगर आप घर पर अपने लिए कोई नुस्का बना सकते हो, तो बहुत अच्छी बात है, नी तो हमारे doctor के बास जाओ, मिलो, बैठो, समझो, यह पूरी expert high centers की list भी है, यह आप इस number से, नीचे एक number है, इस list को आप ले सकते हो, और doctor से मिलके सला करके भी आप अपने लिए treatment decide कर सकते हो, तो आज हिमस hospital चंडीगर से, मैं अचारे मनीश, मिरसा, doctor नितेश्वरी और doctor सुयश, हमारी team की तरफ से, और यह सब हमारे client, patient, जो की विश्वास कर रहे हैं, आई रुपे, उन सब की तरफ से भी आपको बहुत-बहुत, thank you, thank you, namaskar.